आजकल बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है और गर्मियों में आइसक्रीम्स एंड ऑल खाना बहुत अच्छा लगता है। तो आज हम बनाएंगे Homemade choco bar. बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही ईजीली बन जाती है। यहाँ पे मैंने मेल्टेड चॉकलेट लिया है, तो मैंने यहाँ पे 50 ग्राम लिया है डार्क चॉकलेट, 50 ग्राम मिल्क चॉकलेट, उसे मेल्ट कर लिया था। और अब हम इसे मोल्ड में अच्छे से घुमाते हुए एक कोट करेंगे ताकि जो हमारा बेस है choco bar का वो रेडी हो जाए। इसे अच्छे से चारों तरफ से घुमा के आपको एक कोटिंग करनी है और जो एक्स्ट्रा चॉकलेट होगी उसे रिमूव कर देना है। तो सिमिलरली हम सारे मोल्ड में मेल्टेड चॉकलेट को ऐड करके इस टाइप से कोट कर लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा चॉकलेट है उसे रिमूव कर देंगे। तो हम सारे प्रोसेस को जल्दी से कर लेते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो इसके अंदर एक चॉकलेट की लेयर बन जाएगी और फिर हम इसे रेफ्रिजरेट में रखेंगे थोड़ा सा सेट होने के लिए। तब तक हम क्रीम तैयार कर लेते हैं। तो इसे सेट होने के लिए हम रख देते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है दो कप चिल्ड व्हिपिंग क्रीम। अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो आप जो अमूल की नॉर्मल क्रीम आती है वो भी ले सकते हैं, लेकिन वो चिल्ड होनी चाहिए। और अब हम इसको अच्छे से फेंटेंगे। तो इसे हमें थोड़ा सा अच्छे से विप करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपकी जो क्रीम है अगर चिल्ड होगी तो बहुत ईजीली और जल्दी विप हो जाएगी। आजकल गर्मियाँ बहुत है तो या तो आप इसके नीचे आइस बॉल रख सकते हैं या फिर एसी में इसको विप कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर एक बेस डालूँगी उस जिसको मैंने तैयार किया है एक कप मिल्क, ठंडा मिल्क, और उसके अंदर मैंने एक कप मिल्क पाउडर ऐड किया, थोड़ी शुगर ऐड की। इन्हें आपस में मिक्स करके मैंने थोड़ा सा इसे पका के रख लिया था। तो एक बेस तैयार हो जाता है आइसक्रीम का। आप किसी भी आइसक्रीम को बनाने से पहले उसे ऐड करें तो आइसक्रीम में जो क्रिस्टल फॉर्मेशन होता है, आइस क्रिस्टल फॉर्मेशन, वो नहीं होगा। बस वही मैंने यहाँ पे ऐड किया है। और अगर आप मेरे पुराने व्यूअर्स हैं तो आपको पता होगा मैंने बहुत सारे आइसक्रीम्स की रेसिपीज़ अपने चैनल पे अपलोड की हुई हैं और उसमें मैंने उस बेस को बना के भी दिखाया हुआ है। तो यहाँ पे हमारी जो क्रीम है बिल्कुल रेडी हो गई है और जो हमारे मोल्ड हैं उसमें चॉकलेट्स भी सेट हो गई हैं। और अब हम इसके अंदर क्रीम को फिल करेंगे। तो सब में हम क्रीम को फिल कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो choco bar है वो अब सेट होने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो हम इसे रेफ्रिजरेट करेंगे आठ घंटों के लिए या फिर ओवरनाइट के लिए। फिर मैं आपको सिखाऊंगी कि इसे मोल्ड से रिमूव कैसे करना है। इसे मोल्ड से रिमूव करने के लिए आपको इसे चलते पानी के नीचे रखना है, इजीली रिमूव हो जाएगा। तो देखिए choco bar कितनी अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को फॉलो करें।